English कैसे सीखें? YouTube चैनल में आपका स्वागत है इस क्लास में हम इस स्टोरी के एक-एक लाइन को रीड करेंगे और इसके important word meaning को हम आपको लिख कर बताएंगे जिससे आपको वो word meaning जादा समय तक याद रहे और आपको English से हिंदी में translate करना असानी से अन लगे इसे के साथ आप कर देजिए इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूँ शरूँ अगली डख्लिंग बतसूरत बतक का बच्चा अगली का मतलब होता है बतख डखलिंग का मतलब होता है बतख का बच्चा Mother duck was really proud of माता बतख को वास्तों में गर्व था Mother का मतलब यहां है माता डख बतख was था really वास्तों में वास्तों में proud of गर्व हर six new ducklings अपने नए छे बच्चों पर new का मतलब है नया ducklings बतख के बच्चे हर अपने they were soft वो मुलायम थे fluffy and yellow सुंदर बालों वाले और पीली दे का मतलब है वे यानि वो ducklings वर थे soft नरम fluffy जब बाल बहुत नरम हो और हवा के साथ उड़ता हुआ नजर आए उसे हम fluffy कहते हैं yellow का मतलब पीला such fine little ducklings इतने अच्छे छोटे छोटे बतख के बच्चे such fine का मतलब है इतने अच्छे little छोटे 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 ducklings बतख के बच्चे but लेकिन the seventh one सात्वाँ वाला was very different बहुत अलग था different का मतलब है अलग was था seventh one सात्वाँ वाला सात्वाँ वाला but का मतलब लेकिन it was bigger यह बड़ा था and its feathers और इसके पंक were grey grey थे feathers का मतलब है punk bigger का मतलब किसी की तुलना में बड़ा था यानि उन बच्चों से वो बड़ा था grey grey color and shaggy और जबरीला था and का मतलब होता है और shaggy जिसके लंबे बालों उसे shaggy कहते हैं वो बड़ा था उसके punk grey और लटके हुए थे या बड़े थे it looked so ugly या बहुत ही भद्दा दिखता था looked दिखता था so बहुत ugly भद्दा धान दिजेगा यहाँ पर so का मतलब बहुत यानि very से है अगर हम इसे कहें it looked very ugly तब भी सही रहेगा all the same ऐसा होने के बावजूद भी all the same का मतलब है ऐसा होने के बावजूद mother duck thought माता बतक सोचती थी thought का मतलब है सोचती थी thought think का second form होता है think का मतलब होता है सोचना thought है तो सोचती थी it's my baby duckling यह मेरा ही बच्चा है my का मतलब है मेरा she loved it dearly यह इसे बहुत प्रेम करती थी she का मतलब है वह loved प्रेम करती थी प्रेम करती थी it इसे dearly very much यानि बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा अगर हम यहाँ पर इसे very much कहें dearly को तो भी सही रहेगा but लेकिन the other six brothers लेकिन दूसरे छे भाई and sisters और बहने लेकिन उसके दूसरे छे भाई और बहन did not like the ugly duckling उस भद्दे बत्दक के बच्चे को पसंद नहीं करते थे did not like का मतलब है पसंद नहीं करते थे पसंद नहीं करते थे थोड़ी सी grammar की बात कर लेते हैं देखिए यहाँ पर जैसे यह loved है यहाँ पर did not like है अगर हम इसी sentence को negative में लिखेंगे तो यह she did not love होगा जैसे यहाँ पर यह she did not like है अगर हम इसे positive में लिखेंगे कि उसके भाई बहन उसे पसंद करते थे तो हम लिखेंगे liked did not हटा देंगे when it waddled towards them जब वह इनकी तरफ जाता था waddled का मतलब होता है भारी कदमों से चलना तो हम यहाँ पर इसे कहेंगे चलना waddled है तो चलता हुआ जाता था towards them उनकी और towards का मतलब होता है or them उनके they turned their backs वो अपनी पीठ घुमा लेते थे turned का मतलब है घुमाना their back अपनी पीठ यहाँ पर back का मतलब है and ran away और भाग जाते थे ran away का मतलब है भाग जाते थे जो आप यह कहानी पढ़ रहे हैं यह ज़ादा तर फर्म यूज होती है उसमें past indefinite tense होता है जैसे यह ran away है turned है loved है did not like है यह सारे sentence past indefinite tense के हैं यही एक ऐसा tense होता है जिसमें verb की second form यूज होती है the little ducklings वो छोटे छोटे बत्तक के बच्चे would go far a swim दूर तक तैरने के लिए जाते swim का मतलब होता है तैरना everyday rose to a lake एक जील में nearby pass के nearby का मतलब है पास के पास के lake का मतलब है जील everyday rose रोज वो छोटे छोटे बच्चे तैरने के लिए दूर तक जाते थे पास की एक जील में the ugly duckling वो बच्चूरत बच्च का बच्चा wanted to join the others दूसरों के साथ जाना चाहता था wanted का मतलब है चाहता था जाहता था join का मतलब साथ में साथ में ता अदर दूसरों के but लेकिन they did not want him लेकिन वो उसे नहीं चाहते थे देखिए ध्यान दीजेगा देखिए यहाँ पर यह है the ugly duckling wanted यह past indefinite sentence का sentence है जैसा मैंने आपको भी बताया था पिछले पेज में अब इसी का negative यह है did not want चाहते थे नहीं चाहते थे they always swam away वो हमेशा तैर कर दूर चले जाते always का मतलब होता है हमेशा swim away तैर कर दूर चले जाते from him उससे he was left all alone वो अकेला छोड़ दिया जाता was left का मतलब है छोड़ दिया जाता all alone बिलकुल अकेला बिलकुल अकेला the ugly duckling वो भद्दा बत्ख का बच्चा swim तैरता था better than the other ducklings ज्यादा अच्छा दूसरे बत्ख के बच्चों से better का मतलब है यहाँ पर बहतर या फिर अच्छा वो जो भद्दा बत्ख का बच्चा था वो दूसरे बत्ख के बच्चों से अच्छा तैरता था which did not please them at all जो उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था please का मतलब है यहाँ पर अच्छा लगना या फिर पसंद आना पसंद आना यहाँ पर दिखिए did not please है तो पसंद नहीं आता था them उन्हें did यहाँ not है तो at all not at all का मतलब हो जाता है बिल्कुल नहीं उन्चे बच्चों को उसकी तैराकी या फिर उसका तैरना बिल्कुल पसंद नहीं आता था क्योंकि वो उनसे अच्छा तैरता था they teased him वह उसे परिशान करते थे about his ugliness उसके भद्देपन की वज़ा से they का मतलब है way tease का मतलब होता है परिशान करना या फिर छेडना teased है तो परिशान करते थे about his ugliness उसके भद्दे होने की वज़ा से his only friend was उसका सिर्फ एक ही दोस था his mother उसकी मा उसका सिर्फ एक ही दोस था वो थी उसकी मा the other ducks दूसरी बत्तक है told his mother उसकी मा को बताया करती थी all your ducklings तुम्हारे सभी बच्चे are smart smart हैं यानि थोड़ा सुन्दर दिखते हैं but लेकिन this big fellow ये बड़ा वाला looks दिखता है so different बहुत अलग so का मतलब जैसा मैं पिछले पेज में आपको बताया बहुत looks दिखता है दिखता है अब ये यहाँ पर present indefinite tense का sentence हो गया this big fellow looks ये बड़ा वाला दिखता है so different बहुत अलग why is he so ugly वह इतना बदसूरत क्यों है अब यहाँ पर so का मतलब होगा इतना अगली बदसूरत why क्यों is है his mother only said उसकी मा सिर्फ कहती थी only का मतलब है सिर्फ said कहती थी said का मतलब कहा भी होता है said say का second form होता है say का मतलब होता है कहना said है तो कहती थी he is mine वह मेरा है and I love him too और उसे भी मैं प्रेम करती हूँ love का मतलब होता है प्रेम करना him उसे तू भी अब जान देजेगा यह present in definite tense का sentence हुआ I love him मैं उसे प्रेम करती हूँ अगर इसे आपको negative में change करना हुआ तो आप कहेंगे I do not love him ठीक not के साथ do लगेगा जैसे past in definite tense में did लगता है at last at last अंत में at last का मतलब होता है feeling very lonely and sad बहुत अकेला और दुखी महसूस करते हुए lonely का मतलब है अकेला sad दुखी the ugly little duckling वो बदसूरत बतक का बच्चा decided to leave the lake जील को छोड़ने का फैसला किया leave का मतलब होता है छोड़ना decided निश्चे किया या फिर फैसला किया फैसला किया he made his way उसने अपना रास्ता बनाया to the reverse edge नदी के किनारे से and swam away और तैरता हुआ निकल गया with the river नदी के साथ यानि नदी के साथ बहता हुआ वो किनारे किनारे वहां से निकल गया river का मतलब होता है नदी by and by धीरे धीरे by and by का मतलब है धीरे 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 वह बड़ा हुआ देखिए यहां पर यह लुग्ड है यहां पर सो है लुग का मतलब होता है नजर से देखना यानि अपनी नजर दोडाना तथ हम यहां कह सकते हैं when he looked जब उसने अपनी नजर दोडाई into the water पानी में he saw उसने देखा यह saw C का second form होता है C का मतलब होता है देखना 100 है तो देखा His reflection अपना प्रतिबिम्ब Reflection का मतलब होता है प्रतिबिम्ब I looked so ugly मैं इतना बुरा दिखता हूं He thought उसने सोचा He was afraid of वह डरता था To look देखने में At his own reflection अपने ही प्रतिबिम्ब को खुद को छिपा लेता था If he saw anyone अगर वो किसी को देखता Coming आते हुए वो खुद को छिपा लेता जब वो किसी को आते हुए देखता Himself का मतलब है खुद को ये hid hide का second form होता है Hide का मतलब होता है छिपाना या फिर छिपना hide है तो छिपा लेता था saw देखता था anyone किसी को किसी को Coming आते हुए One day एक दिन He was hiding वो खुद छिप रहा था Among the reads नरकटों में अमंग का मतलब होता है के बीच या फिर में Reads का मतलब होता है नरकट जो नदी या फिर जीलों या फिर तालाब के किनारे पतले पतले लंबे लंबे पौधे होते हैं उसे reads कहते हैं Then फिर He saw उसने देखा A flock of graceful white swans शानदार सफेद हनसों का एक जुन्ड flock का मतलब है जुन्ड graceful का मतलब है उसने कभी भी देखा हो शानदार वाइट सफेद स्वैंस हनस सो देखा Swim past तैर कर गुजरते हुए या जाते हुए पास्ट का मतलब है या पर गुजरना या फिर जाना They were the most beautiful birds वो सबसे जादा सुन्दर पक्षी थे He had ever seen जो उसने कभी भी देखा हो वो उसकी जिंदगी के सबसे सुन्दर पक्षी थे उससे सुन्दर पक्षी उसने कभी नहीं देखा था How wonderful, कितना शानदार To be like them उनके जैसा होना कितना शानदार होता है He said, उसने कहा To himself, खुद से उसने खुद से कहा कि कितना शानदार होता कि हम वैसे होते Then came winter फिर सर्दियों का मौसम आया Winter का मतलब होता है सर्दियों का मौसम With cold winds, ठंडी हवाओं के साथ And snow और बर्फ के साथ बर्फ और ठंडी हवाओं के साथ सर्दियों का मौसम आया Without any shelter, बिना किसी च्छाओं के यानि बिना किसी च्छत के शिल्टर का मतलब होता है च्छत या फिर हम जिसे कह सकते हैं पना The poor duckling, वो बिचारा बत्तक का बच्चा Was frozen, जम गया था in the snow बर्फ में A kind man, एक दयालू आदमी ने saw him, उसे देखा He broke the snow, उसने बर्फ तोड़ी And saved the duckling, और उस बत्तक के बच्चे को बचा लिया Soon, जल्द ही, it was spring, बसंत का मौसम आ गया Spring का मतलब होता है बसंत का मौसम The duckling, वो बत्तक का बच्चा Was strong again, फिर से ताकतवर हो गया Again, फिर से He found his way, उसने अपना रास्ता निकाला To the reverse edge, नदी के किनारे से होता हुआ Reverse edge का मतलब है नदी का किनारा And swam away, और तेरता हुआ चला गया One fine morning, एक सुहावनी सुभा को He was swimming out, वो तैर रहा था On a lake, एक जील पर When a voice, तभी एक आवाज Behind him, उसके पीछे से Sid कहा Hello, Hello friend, Hello friend, Hello dost He turned around, वह पीछे मुड़ा To see, देखने के लिए Some beautiful white swans, कुछ सुन्दर सफेद हंसों को Beautiful का मतलब है सुन्दर, इसी का opposite होगा अगली White, सफेद, स्वैंस, हंस Hello, He replied, Hello, उसने जवाब दिया Replied का मतलब है, जवाब दिया Shaili, शर्माते हुए Shaili का मतलब है, शर्माते हुए They were smiling at him वह उस पर मुस्कुरा रहे थे Smile का मतलब होता है मुस्कुरा ना Were smiling है, तो मुस्कुरा रहे थे At him, उसके उपर He just couldn't believe it वह इस पर विश्वास नहीं कर पा रहा था One of them said उनमें से किसी ने कहा Why are you alone? तुम अकेले क्यों हो? Would you like? क्या तुम पसंद करोगे? To join us, हमारे साथ रहना? क्या तुम हमारे साथ रहना पसंद करोगे? Oh, may I really? क्या मैं ऐसा सच में कर सकता हूँ? Really का मतलब है सच में या फिर वास्ताओं में मैं आई है तो क्या मैं कर सकता हूँ? He asked, उसने पूछा Why not? क्यों नहीं? Said the others दूसरों ने कहा यानि दूसरे हंसों ने कहा कि क्यों नहीं? तुम हमारे साथ क्यों नहीं रह सकते? You are a very handsome swan तुम एक बहुत ही सुन्दर हंस हो Handsome का मतलब होता है सुन्दर Male के लिए handsome यूज़ करते हैं और female के लिए beautiful यूज़ करते हैं After all, कुल मिलाकर कुल मिलाकर तुम एक बहुत ही सुन्दर हंस हो And when or जब He looked down उसने नीचे देखा यानि उसने अपनी नजर नीचे दवडाई At his reflection अपने पृतिबिम्ब पर In the water पानी में How amazed कितना आशर चकित He was वह था यानि वह बहुत ज़ादा आशर चकित था देखिए आपर यह exclamatory mark लगा हुआ है इस तरह से यह exclamatory sentence हुआ तो exclamatory sentence के last में हमेशा exclamatory sign होता है अब इसको अगर हम simple sentence में convert करेंगे तो How amazed he was को हम कहेंगे he was very amazed He was वह था Indeed वास्तों में A swan एक हंस वास्तों में वो एक हंस था देखिए इंडीड और रियली दोनों का मतलब एक होता है सच में सच में During winter ठंधी के दोरान His dull grey feathers उसका ढला हुआ ग्रे रंग का पंक Had fallen away Had fallen away यानि गिर गया था And now और अब He was a shining white graceful swan वो एक चमकदार सफेद शानदार हंस हो गया था He was का मतलब है यहां पर वो हो गया था यह था A shining एक चमकता हुआ White सफेद Graceful Swan शानदार हंस He forgot वह भूल गया All his sorrow अपना सारा दुख सौरो का मतलब है दुख Forgot भूल गया भूल गया All पूरा या फिर सब At last अंत में His suffering उसकी पीड़ा Had brought him उसके लिए लाई थी Such joy इस तरह का आनन्द अंत में उसकी पीड़ा ही उसके लिए इस तरह का आनन्द लाई थी Suffering का मतलब है पीड़ा या फिर दर्द Joy आनन्द He had found उसे मिल गया था Such beautiful friends उसे इस तरह के सुंदर दोस्त मिल गये थे So इसलिए He swam away वह तैरने लगा With the other swans दूसरे हंसों के साथ And lived happily और खुशी-खुशी रहने लगा Ever after हमेशा और वह हमेशा खुशी-खुशी रहने लगा Ever after का मतलब है हमेशा या फिर जिसे हम always कहते है Happily खुशी-खुशी खुशी खुशी Lived रहने लगा या फिर रहता था उमीद करता हूं इस क्लास में बताई गई Word meanings और ये स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी सबसे अच्छा वर्ड कौन सा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा इसी तरह की वीडियोस के साथ साथ धेर सारी Reading की Translation की और उच्चारन वाली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और इस वीडियो किसी ना किसी अपने एक दोस्त को मित्र को परिवार वाले को शेयर भी जरूर कर दीजेगा तो चली मिलते हैं फिर अगली वीडियो में